मेरे भाईयों, बहनों, माताओं, बुजुर्गों, बच्चों, आप सब लोगों को मेरा नमश्कार, सब को मेरा प्रणाम, सस्रियकाल मैं देख रहा हूँ, दूर दूर तक, जहां भी नजर जा रही है, इतने लोग, इतने लोग, इतने लोग आ जाये हुए हैं, पूरे पंजाब से लोग आये हुए हैं, इतनी भारी संख्या में लोग आये हुए हैं, आप सब लोगों को मैं सल्यूट करता हूँ आप सब लोगों को मैं धन्यवाद करता हूँ कि आप इतनी दूर से चल के इतना समय निकाल के आए उसके लिए बहुत-बहुत बहुत-बहुत शुक्रिया आज मैं आपके बीच में पंजाब के किसानों को सल्लूट करने के लिए आया हूँ दिल्ली से जिस तरह से केंद्र सरकार ने तीन काले कानून पास किये मोदी सरकार ने तीन काले कानून पास किये सबसे पहले उसके खिलाफ विरोध में आवाज निकली पंजाब से आवाज निकली सबसे पहले पंजाब के किसानों ने उन तीनों कानूनों की खिलाफत करनी चालू करी पंजाब के अंदर सबसे पहले अंदोलन उठा और वो अंदोलन दिल्ली पहुँचा जो आग पंजाब के अंदर आप लोगों ने लगाई आज वो पूरे देश के अंदर आग लग रही है सारे देश के किसान आज खड़े हो गए आप लोगों के साथ आज मैं पंजाब के किसानों को इसी लिए सल्यूट करने आया हूँ पंजाब वीरों की धरती है ये आज नी सदियों से जब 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 अन्याइँ हुआ देश के उपर या पंजाब के उपर पंजाब के में लीडर्शिप ली है और इस बार भी तीनों कानूनों के खिलाफ पंजाब के किसानों ने लीडर्शिप ली है मैं सलूट करने आया हूँ पंजाब के लोगों को कि अब केवल पंजाब के किसानों का अंदोलन नहीं बना अब ये हर आदमी का हर औरत का हर बच्चे का अंदोलन बन गया है और केवल पंजाब में नहीं मैं दिल्ली से आया हूँ दिल्ली के घर घर के अंदर ये अंदोलन पहुँच गया है मैं अभी सूरत गया था सूरत में आम आदमी पार्टी बीजेपी से 27 सीट जीत गई है बीजेपी के गड़ के अंदर गुजरात बीजेपी का गड़ माना जाता है सूरत में आम आदमी पार्टी पहली बार चुनाव लड़ी और पहली बार में सूरत के अंदर कॉंग्रेस की जीरो आम आदमी पार्टी की 27 सीट आई है तो मैं अभी सूरत गया था सूरत के लोगों ने मेरे को कहा कि सर अगर आप पंजाब जाओ तो पंजाब के लोगों ने को बोल देना पूरे गुजरात के किसान उनके साथ है दिल्ली आपके साथ है गुजरात आपके साथ है थोड़े दिन पहले मेरी ममताब अनरजी से बात हुई उन्होंने मेरे को कहा कि वेस्ट बेंगॉल के सारे किसान आपके साथ हैं तो यह लोग जो बोलते हैं कि यह अंदोलन तो केवल एक दो राज्यों का अंदोलन है यह एक दो राज्यों का अंदोलन नहीं है यह पूरे देश के किसानों का अंदोलन है और यह केवल देश के किसानों का अंदोलन नहीं है यह हर भारत वासी का अंदोलन है इत् Primary पिजुरू से मैं इस अंदोलन में मैंने केवल समर्थन नी किया इस इस अंदोलन का हिजसा बनके मैंने इस अंदोलन के अंदर भाग लिए ओर आज है मे मेरे को हर जाना ये हमें परेशान कर रही है मोदी सरकार बार के खूब परेशान कर रही है अब ये हमारी सारी पावर छीनने का कानून लेके आए हैं संसद के अंदर जब पंजाब से किसान दिल्ली की तरफ चले नवंबर के महीने में तो हरियाना के अंदर हर शहर में इनको रोका गया इनके ओपर पानी की बुछारे छोड़ी गई बैरिकेड लगाए गए आसुगेस के गोले छोड़े गए हर जगे इनको रोकने की कोशिश की गई लेकिन पंजाब के किसान का हमानने वाले हैं वो चलते गए चलते गए चलते गए सारे अडचन पार करते हुए इनके बैरिकेड तोड़ते हुए पानी की बुछारे पार करते हुए पंजाब के किसाम दिल्ली के बॉर्डर पे पहुंच गए जब किसान दिल्ली के बॉर्डर पे पहुंच गए तो दोस्तों मोदी सरकार ने एक बहुत बड़ा शडिंत्र रचा उन्होंने बहुत बड़ी प्लानिंग करी मोदी सरकार ने प्लानिंग करी कि इन किसानों को दिल्ली आने देते हैं जब ये दिल्ली आ जाएंगे तो नो स्टेडियम नो बड़े बड़े ग्राउंड इन्होंने प्लानिंग करी मोधी सरकार ने उनको जेल बना देते हैं और उन जेलों के अंदर पंजाब के सारे किसानों को डाल देंगे वहाँ ये कई महीनों तक पड़े रहेंगे इनका अंदोलन खतम हो जाएगा दोस्तों से अपनी किस्मत अच्छी थी उन स्टेडियम को जेल बनाने की पावर मोधी सरकार को नहीं थी वो हमारी सरकार को थी ये किस्मत ही उपर वाले की कृपा है वाई गुरुजी की कृपा है कि स्टेडियम को जेल बनाने की पावर मोधी सरकार की नहीं थी तो मोधी सरकार ने मेरे पास फाइल भेजी कि ये नौ स्टेडियम जेल बनाने हैं मैंने पूछा क्यों बनाने हैं बोले यह जो किसान आ रहे हैं इनको जेल में डालना है तो दोस्तों हमने का हम नहीं जेल नहीं बनने देंगे इन्होंने खूब फोन करें मिरको इन्होंने खूब दवाव डाला खूब प्रेशर डाला लेकिन हम नहीं चुके अभी जर्नेल सिंग ने पढ़के बताया मैंने फाइल पे लिख दिया किसानों का आंदोलन अहिंसक है इनकी मांगे जायज है मोदी सरकार तुरंत इनकी मांगे मान ले और हम इनको जेल नहीं बनने देंगे दिल्ली पुलिस की एर्जी हम लोगों ने खारिज कर दी हम लोगों ने कैंसल कर दी ये इतना गुसा हो गए इतना गुसा हो गए मिर से मोदी सरकार खूब नराज हो गई और उसी का नतीजा है पिछले हफ़ते संसद के अंदर मोधी सरकार कानून लेके आई है कि दिल्ली के अंदर अब से सारी पावर केजरिवाल की नहीं होगी दिल्ली के अंदर अब से सारी पावर मुख्यमंत्री की नहीं होगी सारी पावर गवर्नर की होगी LG की होगी सारे निरने LG लेगा वो हमारी सारी पावर छीनना चाते हैं उनको लगता है अगली बार जब जेल बनानी पड़ी तो फाइल फिर मुख्य मंत्री के पास नहीं एल जी के पास जाएगी पर दोस्तों चिंता मत करना आपका बड़ा भाई आपका बेटा मैं वहाँ पे लड़ रहा हूं इन लोगों से छे साल से लड़ रहा हूं मेरे को पता इनसे कैसे लड़ना है इनको कभी किसी हालत में किसानों के खिलाफ कोई अक्शन नहीं लेने देंगे जब तक दिल्ली में मैं हूं आप किसी बात की चिंता मत करना जब अंदोलन जब बॉर्डर पे किसान आके रुख गए उनकी सेवा करने के लिए हमारे सारे मले जितने मले बैठे हैं पंजाब के सारे मले हमारे MP भगवन तमान साथ हमारे दिल्ली के सारे मले दिल्ली के सारे MP सबने वहां जाके सेवादार की तरह सेवा की मैंने सब को बोल दिया वहां जाओगे पार्टी का जंडा नहीं लेके जाना पार्टी की टोपी नहीं पहन के जाना पार्टी का नाम भी नहीं लेना केजरीवाल का नाम भी नहीं लेना सेवादार बनके वाय गुरुजी का नाम लेके किसानों के बीच में जाके सेवा करना इन्होंने सबने जाके रोज सेवा करी और भी बहुत लोगों ने सेवा करी केवल हमने नहीं वहाँ पे और बहुत सारी चत्थे बंदिया है सब लोग ने लंगर लगा रखा है हमने दिल्ली सरकार की तरफ से वहाँ सारब पानी का इंतिजाम करा टॉयलेट का इंतिजाम करा हमने वहाँ पे लंगर का इंतिजाम करा फिरकाई बच्चे आये एक दिन मेरे पास बोले हमें अपने पिंड में बात करने में दिक्कत होती है सिग्नल कमजोर है हमने वहाँ पे फ्री वाइफाई का इंतजाम करा दिल्ली सरकार की तरह से जो जो हम कर सकते थे हमने किया तो एक दिन अपने अख़बार में पढ़ा होगा मैंने सोचा मैं भी सिंगू बार्डर पे जाके किसानों से मिलके आता हूँ जब मैं अपने घर से निकला तो दिल्ली पुलिस ने मेरे को रोक लिया दिल्ली पुलिस मेरे एंडर में नहीं आती दिल्ली के मुख्य मंतरी के अंडर में नहीं आती मेरे को मेरे घर के अंदर नजर बंध कर दिया मेरे को 24 घंटे घर से नही निकलने दिया ताकि मैं सिंगू बॉर्डर पे जाके खिसानों से नहीं मिल सकूँ लेकिन दोस्तो मुझे कोई परवा नहीं है ये जो मर्जी अत्याचार करें आप लोगों का लड़ाई आप लोगों की लड़ाई जाये जाये आप की मांगे जाये जाये आप सच्चाई के रस्ते पे चल रहे हो अंत्पंत में जीत अपनी होगी इन्होंने अंदोलन को तो किसानों को बदनाम करने की कोशिश करी कभी कहते हैं खालिस्तानी हैं कभी कहते हैं अतंकवादी हैं कभी कुछ कभी कुछ किसम किसम के इल्जाम लगा है अंदोलन के उपर लेकिन देश की जनता देख रही है इनका एक भी नहीं चली आम आदमी पार्टी ने इनके जितने बीजेपी के नेताओं ने गालियां दी जितने बीजेपी के अगुओं ने हमारे किसानों को गालियां दी आम आदमी पार्टी ने इनके उपर सत्तर केस कर रखें इनके सारे बड़े बड़े नेताओं के उपर केस कर रखें मुझे पूरे उमीद है ये जितने लोगों ने गालियां दीए एक दिन ये सारे जेल जाएंगे जब आदेश पारित होगा दोस्तों सत्तर साल से इस देश के अंदर किसानों के साथ अन्याय हो रहा है किसानों के साथ ज्याद्ती हो रही है सतर साल से इतनी पार्टी आई लेकिन किसानों को धोखे के लावा कुछ नहीं मिला कभी कोई पार्टी आती है कहती है हम नौकरी देंगे कोई नौकरी नहीं देता कभी कोई पार्टी आती है कहती हम करजा माफ करेंगे कोई करजा माफ नहीं करता लेकिन दोस्तों ये तीनो कानून जो हैं ये तीनो कानून ऐसे हैं कि अगर ये लागू हो गए तो किसानों का कुछ नहीं बचेगा ना उनकी जमीन बचेगी ना उनकी खेटी बचेगी ये खेटी उठाके बड़े-बड़े पुझी पतियों को इनके जो दोस्त है तीन-चार दोस्त है उनको उठाने की पूरी तर इन्होंने तैयारी करक्थी आज से चार साल पहले जब पंजाब में चुना हुआ था तो कैप्टेंस साभ ने भी बड़े-बड़े वादे किये थे किये थे कि नहीं किये थे कैप्टन साहब ने कहा था स्मार्ट फोन दूँगा जिस जिसको स्मार्ट फोन मिलिया जरा हाथ खड़ा करके दिखा दो अपना फोन दिखा दो कैप्टन साहब ने जिस जिसको स्मार्ट फोन दिया है किसी को नहीं मिला कैप्टन साहब ने कहा था कि किस किस का करजा माफ हो गया जरा हाथ खड़ा करके बता दो कैप्टेन साब ने का था बुढ़ापा पेंशन डाएजार रुपे महीना करूंगा जितने पुचुर्ग बैठें जिस जिस के डाएजार रुपे हो गया जरा हाथ खड़ा करके बता दो कैप्टेन साब ने कह था हर घर में नौकरी दूँगा किस-किस को नौकरी मिल गई जरह हाथ खड़े करके बता दो आज ये मैं कार्ड लेके आया हूँ ये कैप्टेन साब ने ये कार्ड बाटे थे नहीं बाटे थे इस पे लिखा है बेरोजगारी भत्ता कार्ड बेरोजगारी भत्ता कार्ड इस पे लिखा है कैप्टेन ने सौचुकी हर घर एक नौकरी पक्की कैप्टेन ने सौचुकी हर घर एक नौकरी पक्की किस-किस को नौकरी मिल गई दोस्तों ये कार्ड कैप्टन साब ने ये कार्ड 20 लाख लोगों के घर में बाटे थे 20 लाख नौजवानों को ये कार्ड दिया था कैप्टन साब ने कहा था मेरे को वोट दे दो मेरी सरकार बन गई तो मैं नौकरी दूँगा ये कार्ड लेया ना कार्ड दिखा के मैं नौकरी दे दूँगा आज पंजाद के युवा उनके घर के चक्कर काट रहे हैं एक आदमी को नौकरी नहीं मिले मेरी आप लोगों से निवेदन है ये कार्ड ठैकना मत ये कार्ड रख्या रखना रोग सवेरे उठके इस कार्ड को निकाल के देखना ये आपको याद दिलाएगा कि आज से चार साल पहले एक आदमी आपको धोखा दे के वोट दे के चला गया ये कार्ड आपको याद दिलाएगा कि किस तरह से कैप्टेन साब ने आपको जूट बोलके वोट लिया ये कार्ड फैंकना मत अगले एक साल तक रोट सवेरे उठके ये कार्ड देखना मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर कोई आपको धोखा देता है तो आप क्या करते हो उससे बदला लेते हैं कैप्टेन साब ने आपको धोखा दिया एक साल के बाद उनसे बदला लेना है नहीं लेना है लेना है नहीं लेना हाद खड़ा करके बतायो ज़रा जिसने धोखा दिया पूरे पंजाब को धोखा दिया ना किसी को नौक्री दी, ना किसी को रोजगार दिया, ना किसी का लोन माफ किया, ना किसी की बुढ़ा पर पेंशन लगाई. अभी दो दिन पहले एक टीवी चैनल वालों ने दो दिन पहले एक सर्वे किया था. देखा था सर्वे आया था क्या था सर्वे में दो दिन पहले उन्होंने सर्वे किया था कि आज अगर चुनाव हो तो पंजाब में किसकी सरकार बनेगी सर्वे में आया है कि पंजाब के लोग कह रहे हैं कि आज अगर चुनाव हो तो पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी मैं नहीं कह रहा हूं सर्वे में आया है एबीपी चैनल वालों ने सर्वे किया है सर्वे के अंदर निकल के आया है कि आम आदमी पार्टी नंबर वन पार्टी आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी तो दोस्तों, ये कार्ड संभाल के रखना, एक साल के बाद जब आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, जिन जिन लोगों को कैप्टेन ने ये कार्ड दिया था, उनको आम आदमी पार्टी नौकरी देगी जिन जिन लोगों को कैप्टेन ने ये कार्ड दिया था, जब तक नौकरी नहीं मिल जाती, तब तक आम आदमी पार्टी की सरकार आपको बेरोजगारी भत्ता देगी कैप्टेन साभ ने जितने वादे करे, एक भी वादा पूरा नहीं किया दिल्ली के अंदर हम भी चुनाव लड़े थे, दिल्ली के अंदर चुनाव के पहले हमने भी वादे करे थे बाई साहब एक एक वादा पूरा किया एक एक वादा पूरा किया चुनाए दो दिल्ली में 24 घंटे बिजली आती है कोई पावर कट नहीं लगता 24 घंटे बिजली आती है और बिजली का बिल कितना आता है यह मैं देख रहा हूं कई लोगों को यकीन नहीं हो रहा हूं मैं देख रहा हूं कई लोगों के चेरे फक पड़ेयां भी उनको समझ नहीं आ रहा है ऐसे कैसे हो सकता है बिजली का बिल जीरो कैसे आ सकता है बाइसाब दिल्ली में 73 प्रतिशत लोगों का बिजली का बिल जीरो आता है उनके घर बिजली का बिल नहीं आता उनके घर बिजली का बिल नहीं आता 24 घंटे बिजली आती है चमतकार है ये और पंजाब के अंदर इतना बिजली का बिल आता है तो दिल्ली के अंदर अगर 24 घंटे बिजली आती है दिल्ली के अंदर जीरो बिजली का बिल आता है पंजाब में बिजली का बिल जीरो होना चाहिए नहीं होना चाहिए ऐसे नहीं होगा जोर से बोलना पड़ेगा हाथ खड़े करके बताओ पिछली का बिल जीरो होना चीए नहीं होना चीए दिल्ली में हो सकता तो पंजाब में क्यों नहीं हो सकता कौन करेगा कौन सी पार्टी करेगी कौन सी पार्टी करेगी चुनाव के पहले मैंने वादा किया था अपने लोगों को दिल्ली में कि मेरे को वोट दे दो मैं स्कूल अच्छे कर दूँगा आज दिल्ली के सरकारी स्कूल इतने शांदार हो गए हमारे गरीबों के बच्चे इतने शांदार स्कूलों में पढ़ते हैं आज हमारे गरीबों के बच्चे डाक्टर बन रहे हैं इंजीनियर बन रहे हैं एड़ोकेट बन रहे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूं पंजाब के स्कूल अच्छे होने चाहिए नहीं होने चाहिए कौन सी पार्टी करेगी कौन सी पार्टी करेगी चुनाव के पहले मैंने दिल्ली के लोगों को कहा था हमको वोट दे दो हम अस्पताल अच्छे कर देंगे आज दिल्ली के अस्पताल इतने शांदार है 22 साब अगर 15 लाख रुपे का भी उपरेशन हो दिल्ली के अस्पताल में फ्री में होता है एक पैसा नहीं लगता सारी दवाईया मुफ्थ सारे टेस्ट मुफ्थ सारा इलाज मुफ्थ सारे डक्टर मुफ्थ और इतने शांदार सरकारी अस्पताल है पंजाब में होना चीज़ नहीं होना चीज़ कौन सी पाटी करेगी तो दोस्तों एक साल है एक साल के अंदर अब अपने को मिलके हम सब लोग गाउं गाउं के अंदर हर पिंड के अंदर हर पिंड में जाएंगे हर महले में जाएंगे हर गली में जाएंगे और आपके साथ मिलके एक नए पंजाब का सपना तयार करेंगे अपने को नया पंजाब बनाना है अपने को खुशाल पंजाब बनाना है अपने को एक ऐसा पंजाब बनाना है जिसमें हर किसान खुशो हर मजदूर खुशो जिसमें हर व्यपारी खुशो हर आड़ती खुशो जिसमें हर आदमी हर औरत हर बच्चा खुश हो जिसमें हर एक को अच्छी शिक्षा मिले जिसमें हर आदमी को अच्छा इलाज मिले जिसमें पैसे की तंगी की वज़े से किसी की स्कूल बंद नहीं होनी चाहिए किसी को अस्पताल इलाज नहीं बंदोना चाहिए तो हम सब लोगों को मिलके एक ऐसे पंजाब बनाना है अगले एक साल में हम सब मिलके एक ऐसे पंजाब का सपना तयार करेंगे उसके बाद आम आदमी पार्टी की सरकार आएगी और आपके साथ मिलके पंजाब को एक नया पंजाब बनाएंगे खुशाल पंजाब बनाएंगे एक बार फिर से मैं पंजाब के किसानों को कहना चाहता हूँ पंजाब के लोगों को कहना चाहता हूँ हम तन मन धन पूरी तरह से मैं मेरी पार्टी मेरी सरकार किसानों के साथ है और जब तक ये तीनों कानून मोधी सरकार वापस नहीं लेती हम चैन से नहीं बैठेंगे बोले सो निहाल